तो अब तक हमने देखा था कि पार्क बोंग नाम का एक लड़का भूतों को देख सकता था और एक खूबसूरत भूत उसके पीछे पड़ी थी, जिसकी याददाश्त जा चुकी थी। बोंग की मॉम को किसी बुरी आत्मा ने मार दिया था, जिस वजह से उसके डैड दस साल से उसका पीछा कर रहे थे और बोंग के कॉलेज में पढ़ने वाले प्रोफेसर की कहानी बहुत ही मिस्टीरियस लग रही थी। आगे की कहानी को शुरू करने से पहले अगर आपने इस वीडियो के पहले पार्ट को नहीं देखा तो पहले आप उसे देख ले, नहीं तो दूसरा पार्ट आपको समझ नहीं आएगा। लिंक मैंने कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। बोंग और उसके दोस्त नदी के किनारे पिकनिक मनाने के लिए गए हुए थे और उसके घोस्ट फ्रेंड नदी के किनारे बैठी हुई थी। तभी एक Chudail हियोन जी को नदी में खींच लेती है, लेकिन बोंग वहाँ पहुँच जाता है और नदी में कूद जाता है। नदी की Chudail बोंग के ऊपर भी हमला करती है, मगर वो उसे लात मारकर भगा देता है और ह्यून जी को लेकर बाहर आता है। मॉन्क मियोंग बोंग के घर के बाहर प्रोफेसर को देखने के बाद बोंग के पिता को ढूंढते हुए उसके घर पहुंचते हैं, जहां उनके लैंडलॉर्ड उससे बताती है कि एक लड़का बोंग के पिता से मिलने के लिए आया था। मुझे लगा कि वो उनका बेटा होगा, मगर वो उसे देखने के बाद पहाड़ों की तरफ तेजी से भाग गए और वापस नहीं लौटे। मोंक अपने भाई के लिए परेशान हो रहा था। वो उनका फोन ट्राई करता है तो हम देखते हैं कि उनका मोबाइल प्रोफेसर के पास है, क्योंकि उसी ने बोंग के डैड को मारा था। प्रोफेसर उनसे किसी चीज के बारे में पूछ रहा था, लेकिन जब वो उसे उस चीज के बारे में नहीं बताते तो वो उनका गला दबाकर उन्हें मार देता है। अब हम मोटी Chudail को प्रोफेसर के क्लिनिक में देखते हैं। वो उसका पीछा करते हुए यहाँ तक आ गई थी। तभी वहाँ पर प्रोफेसर पहुँच जाता है। मोटी Chudail को लगता है कि वो उसे देख नहीं पाएगा, लेकिन तभी वो उसका गला पकड़ लेता है और उसका गर्दन तोड़कर उसे जान से मार देता है। इधर मॉन्क बोंग के फादर की मिसिंग कंप्लेन लिखवाने के लिए पुलिस स्टेशन चले गए थे। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहां इनरैंक पिकनिक वाले फोटो को देखकर बहुत खुश हो रहा था, क्योंकि उसमें उसे हायुन जी भी दिखाई दे रही थी। तभी बोंग और हायुन जी वहां आ जाते हैं। वो उसे वो ग्रुप फोटो दिखाता है और कहता है कि देखो, मैंने कहा था ना कि मैंने एंजल को देखा था। इनरैंक उसके प्यार में पड़ चुका था, वो उसकी तारीफ किए जा रहा था, लेकिन चोई कहता है कि अरे पागल, वो कोई एंजल नहीं Chudail है। हायुन जी बहुत खुश होने लगती है क्योंकि कोई उसे इतना पसंद जो कर रहा था। फिर इस शाम को बोंग ह्यून जी के नाम से एक सूट जला देता है, जो कि उनका exorcism यूनिफॉर्म था। अब हम देखते हैं कि एक आदमी रात के वक्त एक पागलों के हॉस्पिटल में रेनोवेशन का काम कर रहा था, लेकिन तभी उसकी मुलाकात एक पागल Chudail से हो जाती है, जिसके बाद चोई की exorcism टीम उस जगह के लिए निकल जाती है। रास्ते में इनरैंक चोई को बताता है कि उस पागलों के हॉस्पिटल को भूतों की वजह से बंद करना पड़ा था, लेकिन बिल्डिंग का नया मालिक फिर से उसे स्टार्ट करना चाहता है। वो चारों जब वहां पहुंचते हैं तो अलग अलग टीम बनाकर भूतों को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। तभी चोई और इनरैंग एक वार्ड में जाते हैं, जहां स्ट्रेचर के नीचे एक Chudail छुपी हुई थी।
वो दोनों उससे डर कर भागने लगते हैं। उनके चिल्लाने की आवाज़ सुनकर बोंग और ह्यूनजी वहाँ पहुँच जाते हैं। Chudail ह्यूनजी का पैर पकड़ लेती है। बोंग उसे बचाने के लिए बढ़ने लगता है तो एक दूसरा भूत उस पर हमला कर देता है। बोंग उसे मारने वाला था, तभी ह्यूनजी उसे रोकती है और कहती है कि ये भूत तो है मगर ये हमें हर्ट नहीं करना चाहते। इसके बाद वो उसे बुलाकर एक पेंटिंग दिखाती है। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां पुलिस को उन भूतों की डेड बॉडी हॉस्पिटल के बाहर मिलती है। इन पागलों का कोई परिवार नहीं था, इसीलिए यहाँ के डॉक्टरों ने इन्हें मारकर छुपा दिया था और इनकी आंख और किडनी निकालकर बेच दिए थे। पुलिस को जैसे उन सभी की बॉडी मिलती है, उन सभी भूतों की आत्मा को शांति मिल जाती है। इसके बाद हम इन रैंक को देखते हैं। वो समझ गया था कि वो जिसे एंजल समझता है वो बोंग के साथ रहती है और हॉस्पिटल में उसी ने उसकी जान बचाई थी, इसीलिए वो उससे कहता है कि सुनो एंजल, मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। बोंग कहता है कि अरे पागल, वो एंजल नहीं बल्कि Chudail है। इसके बाद बोंग उसे वहाँ से लेकर अम्यूजमेंट पार्क में चला जाता है जहाँ वो दोनों फेरी व्हील पर बैठते हैं। बोंग कहता है कि अगर एग्जाम में तुम्हारे अच्छे नंबर आए तो मैं तुम्हें यहाँ दोबारा लेकर आऊंगा। तभी हायुन जी उससे कहती है कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ और फिर वो वहाँ से गायब हो जाती है। बोंग उसे ढूंढते हुए घर चला आता है जहाँ वो देखता है कि ह्यून जी सो चुकी है, लेकिन वो सोई नहीं थी, वो उसे प्रपोज करके रिग्रेट कर रही थी। उसे बहुत शर्म आ रहा था। अगले दिन जब वो दोनों चोई और इनरैंक से मिलने के लिए जाते हैं तो आज इनरैंक ह्यून जी के लिए हील्स लेकर आया था, जिसे देखकर वो बहुत खुश होती है। लेकिन बोंग इनरैंक से कहता है कि उसे हील्स पसंद नहीं है, मगर ह्यून जी को वो हील्स बहुत पसंद आते हैं। फिर जब वो दोनों वहां से अपने घर लौट रहे थे तो ह्यून जी के सर में तेज दर्द होने लगता है और वो गायब हो जाती है, जिसके बाद बोंग बहुत परेशान हो जाता है। तभी वो वापस से अपेयर होती है तो बोंग उसे देखते ही सीने से लगा लेता है। पुलिस को अभी भी जू के कातिल के बारे में कुछ भी पता नहीं चल पाया था। इधर प्रोफेसर जू के फ्यूनरल पर जाते हैं जहां पर जू का बॉयफ्रेंड भी आया था जो उसके मरने से बहुत दुखी था। अगली सुबह बोंग और ह्यून जी के बीच कुछ भी पहले जैसा नहीं रहता। ह्यून जी ने जब उसे प्रपोज किया था तो बोंग को उसके दिल का हाल पता चल गया था, लेकिन बोंग ने उसे अब तक प्रपोज नहीं किया था। हालांकि वो भी उसे पसंद करने लगा था, इसीलिए वो अकेले चोई के पास जाता है और उससे पूछता है कि क्या तुम्हें पता है कि लड़कियों को इम्प्रेस कैसे करते हैं। चोई कहता है मुझे सब पता है। वो बोंग को लड़कियां पटाने के अलग अलग तरीके बताने लगता है। चोई की बातें इन रैंक भी नोट कर रहा था क्योंकि उसे भी ह्यून जी को इम्प्रेस करना था। फिर जब बोंग ह्यून जी से मिलता है तो वो उसे इम्प्रेस करने के लिए जॉलाइन दिखाता है। वो उस पर वो सारे पैतरे आजमाता है जो उसे चोई ने बताया था।
मगर उसका कोई भी आइडिया काम नहीं करता। पुलिस वालों को जहां पर जू की लाश मिली थी वहां से थोड़ी दूर पर लगे एक सीसीटीवी में प्रोफेसर की गाड़ी जाते हुए दिख जाती है, जिसके बाद वो लोग प्रोफेसर से पूछताछ के लिए निकल जाते हैं। इधर ह्योनजी बोंग से पूछती है कि तुम भूतों को कब से देखने लगे? वो बताता है कि तब मैं पाँच साल का था, इसीलिए मुझे ठीक से कुछ याद नहीं है। तभी ह्योनजी उसे बताती है कि जब से तुम मुझे मिले हो मैं बहुत खुश हूँ। डिटेक्टिव यांग प्रोफेसर को बुलाकर उससे पूछते हैं कि तुम उस दिन वहाँ क्या करने गए थे जहाँ पर जू की लाश मिली थी। वो कहता है कि मैं अपने माँ से मिलने गया था, वो वहीं पास में रहती है। तभी डिटेक्टिव यांग का कलीग आकर उसे बताता है कि जू के बॉयफ्रेंड ने सुसाइड कर लिया और मरने से पहले उसने जू की माँ को मैसेज किया था कि उसने जू का मर्डर किया है, इसीलिए वो उसे माफ कर दे। लेकिन जू के बॉयफ्रेंड ने सुसाइड नहीं किया था, बल्कि प्रोफेसर ने उसे उठाकर खिड़की से बाहर फेंक दिया था और फिर उसी ने उसके मोबाइल से जू की मॉम को मैसेज किया, जिसके बाद पुलिस को प्रोफेसर को छोड़ना पड़ता है। लेकिन डिटेक्टिव यांग को अभी भी ये केस इतनी सीधी नहीं लग रही थी, उसे प्रोफेसर पर शक हो रहा था। बोंग के अंकल मियोंग उसके घर पर उसके स्कूल फेयरवेल की वीडियो देख रहे थे, तभी वो उस वीडियो में प्रोफेसर को भी देख लेते हैं और सोचने लगते हैं कि ये आदमी तो वही है जो उस दिन बिल्डिंग के नीचे मिला था, लेकिन वो बोंग के स्कूल में क्या कर रहा था, जबकि ये वीडियो बहुत पुरानी थी। जिसके बाद वो प्रोफेसर के क्लिनिक पर उनसे मिलने के लिए चले जाते हैं, क्योंकि उसने उसे पहले भी वहाँ पर देखा था। वो प्रोफेसर से पूछते हैं कि क्या हम पहले कभी मिल चुके हैं? वो कहता है कि मुझे तो ऐसा कुछ याद नहीं, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि आप पार्क बोंग के अंकल हैं और मैं उसका प्रोफेसर हूँ। इसके बाद वो उससे हाथ मिलाकर जाने लगते हैं तो मोंग को उसके अंदर एक बुरी शक्ति का एहसास होता है। पुलिस प्रोफेसर की मॉम से मिलने के लिए उनके घर पहुंच चुके थे। डिटेक्टिव यांग उनसे पूछते हैं कि क्या कुछ दिनों पहले आपका बेटा यहाँ पर आया था? वो कहती है कि हाँ, वो यहाँ पर आता रहता है। तभी वहाँ पर प्रोफेसर भी पहुँच जाता है, जिसके बाद पुलिस वहाँ से चली जाती है। मगर प्रोफेसर की माँ उसे देखकर कुछ ठीक महसूस नहीं कर रही थी। अब हम देखते हैं कि जब चो ये काम खत्म करके बोंग को उसके घर ड्रॉप करता है तो इन रैंग बोंग को एक लेटर देता है और उससे कहता है कि वो उसे ह्यूनजी को दे दे और उसे बताए कि वो उससे कितना प्यार करता है। मगर बोंग उससे कहता है कि वो किसी और को पसंद करती है, तुम उसे भूल जाओ। ये सुनकर इन रैंग रोने लगता है और वो रात वो दो बजे तक पीता है। वो सुसाइड करने के लिए जाने लगता है, लेकिन चोई जाकर उसकी जान बचाता है। इधर मोंग के, के समन फ्रेंड के पास उससे मिलने के लिए जाता है और उसे बताता है कि मैं एक आदमी से मिला था, जब मैंने उससे हाथ मिलाया तो मुझे वैसी शक्तियां महसूस हुई जैसा मैंने बोंग के बचपन में महसूस किया था। समन कहती है कि अगर तुम्हें ऐसा एहसास हुआ है तो इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है। फिर मोंग उससे बताता है कि जब बोंग छोटा था तब मैंने उसके ऊपर एक हथियार इस्तेमाल किया था, जो कि उसी वक्त टूट गया। अगर इस वक्त वो मेरे पास होता तो मैं उस आदमी के बारे में ज़रूर पता लगा लेता। प्रोफेसर जब अपनी मोम के घर से लौटता है तो एक औरत उसकी माँ से कहती है कि तुम्हारा बेटा कितना हैंडसम है, जिस पर वो कहती है कि वो मेरा बेटा नहीं है। तभी हमें फ्लैशबैक का एक सीन दिखाया जाता है, जहाँ उसके बेटे ने उसके पति को उठाकर बिल्डिंग से बाहर फेंक दिया था और उस वक्त उसके अंदर से एक बुरी शक्ति निकल रही थी। अब हम बोंग को ह्यून जी से बातें करते हुए देखते हैं। तभी मोंक वहाँ आकर उससे बातें करते हुए सुन लेते हैं। वो बोंग से कहते हैं कि तुम किसी भूत के साथ हो ना। मोंक बहुत चिल्लाते हैं और कहते हैं कि तुम भूल गए क्या कि तुम्हारी माँ भूतों की वजह से ही मरी थी, इसीलिए आज ही मैं तुम्हारी आँखों का ऑपरेशन करवा दूँगा। मोंक उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है, मगर बोंग उनके साथ जाने से मना कर देता है, जिससे कि मोंग गुस्सा होकर वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद बोंग ह्यून जी को कॉलेज चलने के लिए कहता है तो वो कहती है कि नहीं, आज मैं घर पर रुकूँगी, तुम अकेले चले जाओ। जिसके बाद बोंग अकेले कॉलेज चला जाता है, मगर थोड़ी देर के बाद मोंक दोबारा घर आते हैं। वो अपने साथ बोंग का बर्थडे केक लेकर आए थे, क्योंकि आज बोंग का बर्थडे था। तभी मोंक को ऐसा लगता है कि वो भूत अभी भी वही है, इसीलिए वो उससे कहते हैं कि मुझे तुम बुरी आत्मा नहीं लगती, प्लीज़ तुम उसे छोड़ दो। जब वो बच्चा था तब एक बुरी आत्मा ने उस पर कब्जा कर लिया था। तभी हमें पास्ट का एक सीन दिखाया जाता है, जहां मॉन्क म्योंग बोंग के शरीर से एक बुरी शक्ति को निकाल रहे थे, लेकिन वो उस शक्ति को पूरी तरह खत्म नहीं कर पाते, जिसके बाद वो शक्ति बोंग की माँ का एक्सीडेंट करवा देती है और बोंग की माँ के मरने के बाद उसे भूत नज़र आने लगता है। प्रेजेंट टाइम में मॉन्क ह्यून जी से कहते हैं कि एक इंसान और भूत कभी एक नहीं हो सकते, इसीलिए तुम उसके भलाई के लिए उससे दूर हो जाओ। हम्म, मैं रहूँगा भूतों के साथ। अगर कोई भूत मेरे वीडियो को देख रही है तो वो मेरे पास आ जाए। फिर जब बोंग घर आता है तो ह्यूनजी घर पर नहीं थी, इसीलिए वो उसे ढूँढने के लिए निकल जाता है। बोंग रात से लेकर सुबह तक उसे ढूंढता रहता है, लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिलती। इधर इन रैंक चोई से कहता है कि मैं ह्यूनजी को पाने के लिए उसे जान से मार दूँगा, जिससे भी वो प्यार करती है। बोंग ह्यूनजी को ढूंढते हुए अम्यूजमेंट पार्क में पहुंच जाता है, जहां पर वो उसे मिल जाती है। वो उसे अपने साथ घर लेकर जाने लगता है, लेकिन वो उससे कहती है कि मैं तुम्हारे साथ इसलिए थी ताकि मुझे मुक्ति मिल जाए, लेकिन मुझे मुक्ति नहीं मिली। तुम्हारी और मेरी दुनिया बहुत अलग है और मैं तुम्हारे साथ थोड़ा भी खुश नहीं हूँ, इसीलिए तुम यहाँ से चले जाओ। जिसके बाद बोंग वहाँ से चला जाता है, लेकिन उसके वहाँ से जाने के बाद वो बहुत रोती है। चोई और इन रैंक बोंग से मिलने के लिए आते हैं। इन रैंक पूछता है कि ह्योनजी कहाँ पर है। वो कहता है कि वो अब हमेशा के लिए चली गई। ये सुनते ही इन रैंक बोंग के साथ बैठकर ड्रिंक करने लगता है। वो दोनों उसके जाने के गम में इतना पी लेते हैं कि वो ठीक से चल भी नहीं पाते।
मोंग को उसकी समन फ्रेंड का फोन आता है, जो उसे बताती है कि टेंपल गुरु तुमसे मिलना चाहते हैं। इसका संबंध बोंग के पिता से है, जिसके बाद वो उनसे मिलने के लिए चला जाता है, जहां वो उससे बताते हैं कि बोंग के डैड अपने बीवी के छोड़े कुछ सामान को लेने के लिए आए थे, मगर एक आदमी को देखकर वो वहां से भाग गए। एक आदमी हर बार यहाँ आता है। मोंग उससे प्रोफेसर का फोटो दिखाता है तो वो कहते हैं कि ये वही है। मोंग को समझ नहीं आता कि आखिर ये आदमी कौन है जो बोंग और उसके परिवार के पीछे पड़ा है। अब हम ह्योनजी को देखते हैं। वो जब रोड पार कर रही थी तभी एक कार उसके आर पार हो जाती है, लेकिन वो भूत थी इसीलिए बच जाती है। मगर इस इंसिडेंट के बाद ह्योनजी को अपने पास्ट के बारे में याद आने लगता है, जब वो अपनी मॉम से बात करते हुए किसी को कुछ देने के लिए जा रही थी और तभी उसका एक्सीडेंट हो गया, जिससे कि उसकी मौत हो गई। इसके बाद प्रोफेसर वहां आते हैं, लेकिन वो ह्योनजी को हॉस्पिटल ले जाने के बजाय वहीं छोड़कर चले जाते हैं। Chudail ह्योनजी उस हॉस्पिटल में चली जाती है जहां उसे एक्सीडेंट के बाद लेकर जाया गया था। तभी वहां पर वो अपने मॉम से भी मिल। इधर चोई अपने exorcism टीम को लेकर एक सड़क छाप Chudail को मारने के लिए निकल गया था, जिसने बहुत से लोगों का एक्सीडेंट करवाकर उन्हें मार दिया था। तभी वो Chudail उनके कार के सामने आ जाती है। बोंग कार से उतरकर उससे लड़ने लगता है, लेकिन वो जैसे उस Chudail को मारता है एक कार आकर उसे टक्कर मार देती है। वहीं ह्योनजी की मॉम हॉस्पिटल चली जाती है। ह्योनजी जब अपने मॉम के साथ हॉस्पिटल के अंदर जाती है तो उसे पता चलता है कि उसका शरीर अभी भी जिंदा है और वो कोमा में है। एक्सीडेंट के बाद बोंग को भी इसी हॉस्पिटल में लाया जाता है, हालांकि उसे ज्यादा चोट नहीं आई थी। ह्योनजी अपने डेड बॉडी को देखकर बहुत खुश होती है और इसके बारे में वो बोंग को बताने का डिसाइड करती है, लेकिन ह्योनजी के भूत को देखकर प्रोफेसर भी यहाँ तक आ गए थे और वो भी ह्योनजी के डेड बॉडी को जिंदा देख लेता है। ह्योनजी बोंग को देखते ही गले लगा लेती है और उसे जाकर बताती है कि मैं अभी भी जिंदा हूँ। तभी उसे कुछ होने लगता है क्योंकि प्रोफेसर उसे अपने बुरे शक्तियों से कोमा से बाहर ला रहे थे, लेकिन जब ह्योनजी को होश आता है तो उसे कुछ भी याद नहीं था। उसके मॉम डैड उसे देखकर बहुत खुश होते हैं। प्रोफेसर ने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि उसे ह्योनजी से कुछ चाहिए था। इधर ह्योनजी के गायब होने के बाद बोंग बेहोश हो गया था। मोंग को जब बोंग के एक्सीडेंट का पता चलता है तो वो हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं, जहां चोई और इन रैंक से उन्हें उनके काम के बारे में सारी बात पता चल जाती है। मोंग चोई के कान खींच देते हैं और उसे ये काम बंद करने को कहते हैं। ह्योनजी को देखने के लिए पूरे हॉस्पिटल के लोग इकट्ठा हो गए थे। इन रैंक भी उसे देख लेता है और जाकर डायरेक्ट बोंग को बता देता है। बोंग भागते हुए उसके पास आता है और उसे देखते ही गले लगा लेता है, लेकिन वो उसे अपने से दूर रहने को कहती है और उसे पहचान नहीं पाती, जिसके बाद बोंग वहाँ से चला जाता है। वो इन रैंक को भी नहीं पहचानती। थोड़ी देर के बाद चोई और इन रैंक बोंग से मिलने के लिए आते हैं और उसे बताते हैं कि पाँच साल पहले ह्योनजी का एक्सीडेंट हुआ था, जिसके बाद वो पाँच साल तक कोमा में थी और जो तुम्हारे साथ थी वो उसी की आत्मा थी। लेकिन अब जब वो होश में आ गई है तो उसकी याददाश्त चली गई। इसके बाद इनरैंग चोई से कहता है कि अब ह्योनजी मेरे साथ रहे या बोंग के साथ, उसकी खुशी में ही मेरी खुशी है। लेकिन इससे पहले मुझे उस आदमी को पकड़ना है जिसके वजह से ह्योनजी का ये हाल हुआ था। अब हम डिटेक्टिव योंग को देखते हैं। उसे जू के मर्डर के बाद उसके बॉयफ्रेंड के सुसाइड की बात हजम नहीं हुई थी, इसीलिए वो ये पता करने की कोशिश कर रहे थे कि उसने सच में सुसाइड किया है या उसका मर्डर हुआ था। थोड़ी देर के बाद बोंग फिर से ह्योनजी से मिलने के लिए आता है। वो कहती है कि अरे तुम तुम फिर से यहाँ क्यों आ गए? बोंग कहता है कि बोंग नाम है मेरा और मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड हूँ। जब तुम भूत थी तब तुम मेरे साथ रहती थी। ह्योनजी कहती है कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, चलो जाओ यहाँ से। तभी बोंग उसका फोन लेकर उसे अपना नंबर दे देता है। फिर वो उसका सारा सामान दे देता है जो वो तब इस्तेमाल करती थी जब वो भूत थी। फिर जब वो उन चीजों को देखती है तो उसमें उसकी हैंडराइटिंग भी थी। तभी उसे एक विजन आता है जहां वो नदी के किनारे बैठी थी। इसके बाद हर रोज बोंग उससे मिलने के लिए आने लगता है, मगर वो उसे इग्नोर करती थी। फिर एक दिन बोंग जब कहता है कि मैं मीट लाया हूँ तो वो उसके साथ खाने के लिए बैठ जाती है, क्योंकि उसे मीट खाना बहुत पसंद था। फिर वो मीट खाकर वहाँ से चली जाती है, लेकिन वो अपना फोन वहीं भूल गई थी। फिर जब वो मीट खाकर वहाँ से जाने लगती है तो उसे एक डॉक्टर का भूत दिखाई देता है, जिसने बहुत से पेशेंट को मारने के बाद अपने आप को भी मार दिया था। ह्यून जी उसे देखकर डरने लगती है और बार-बार बोंग का नाम चिल्लाने लगती है। तभी बोंग वहाँ पर आ जाता है। वो उसका फोन देने के लिए ही आ रहा था। बोंग उस भूत से लड़ने लगता है और फिर उसे मारकर खत्म कर देता है। लेकिन इस बीच ह्यून जी बेहोश हो गई थी। फिर जब ह्यून जी की नींद खुलती है तो वो अपनी माँ से पूछती है कि बोंग कहाँ है। उसकी माँ कहती है वो चला गया, लेकिन तुम उस अनजान लड़के से दूर ही रहो तो अच्छा है। इसके बाद वो सोचने लगती है कि जब उसने भूत को देखा तो उसने बोंग का नाम क्यों चिल्लाया। थोड़ी देर के बाद वो उससे मैसेज करता है। फिर वो उससे बात करने लगती है और उसे बताती है कि कल मैं डिस्चार्ज होने वाली हूँ, तुम जरूर आना। फिर वो दोनों रात भर बातें करते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग बोंग सबसे पहले जाकर एक नेकलेस खरीदता है, लेकिन जब वो हॉस्पिटल जाता है तो ह्योन जी की मॉम उसे उससे मिलने के लिए मना कर देती है। ह्योन जी को डिस्चार्ज से पहले उसके साइकोथेरेपी इंचार्ज से मिलाया जाता है, जो कि प्रोफेसर हाई सुंग ही होते हैं। प्रोफेसर उसे घर तक छोड़ने के लिए भी जाते हैं, लेकिन अपना हीरो दूर से ही उसे देख रहा था, क्योंकि ह्योन जी की माँ ने उसे उससे मिलने के लिए मना जो कर दिया था। कार में ह्योन जी की मॉम प्रोफेसर को बताती है कि ये उस दिन किसी अजनबी की मदद करने गई थी, और फिर इसका एक्सीडेंट हो गया। नेक्स्ट डे बोंग चोई और इनरैंग एक दूसरे से बात कर रहे थे। तभी वहाँ पर ह्यूनजी आती है, जिसे प्रोफेसर ने उस कॉलेज में अपना लेक्चर अटेंड करने के लिए बुलाया था। इनरैंग उसे हाई करता है, मगर क्लास में जब सोयोन बोंग के बगल में बैठती है तो उसे देखकर ह्यून जी को बहुत जलन होने लगती है। फिर क्लास के बाद ह्यून जी जब बोंग के पास बैठी थी तो उसे ऐसा लगता है कि शायद वो उस जगह पर पहले आ चुकी है। इसके बाद ह्यून जी वहाँ से अपने पुराने स्कूल फ्रेंड से मिलने के लिए चली जाती है। वहीं बोंग जब अपने घर जा रहा था तो वो देखता है कि स्योयुन सड़क के किनारे रो रही थी, जिसके बाद वो उसे एक बार में लेकर जाता है। लेकिन तभी ह्यून जी वहाँ आ जाती है और बोंग से कहती है कि जब मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड थी तो तुम उस तेल चट्टी के पीछे क्यों हो? ह्यून जी उस पर गुस्सा करती है। तभी बोंग मुस्कुराने लगता है और फिर एकदम से उसे किस कर लेता है, जिसके बाद वो उसे एक लात मारती है। फिर वो उसे वो नेकलेस दे देता है जिसे उसने उसके लिए लिया था। इसके बाद वो दोनों अपने अपने घर चले जाते हैं। ह्यून जी की मॉम कहती है कि मैं तुम्हारे अंकल से मिलकर आती हूँ, तुम दरवाज़ा लॉक कर लेना। मगर मॉम के जाते ही एक घोस्ट उनके घर में घुस आता है। ह्यून जी उससे डरकर भाग जाती है और बोंग को कॉल कर देती है। बोंग जब वहाँ आता है तो उसे पता चलता है कि वो कोमा से बाहर आने के बाद अब भी भूतों को देख सकती है। बोंग उसे गले लगाकर कहता है कि तुम चिंता मत करो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। इसके बाद वो उसे उसके घर छोड़ देता है। अब हम एक आदमी को देखते हैं, उसे पहाड़ी पर एक आदमी की डेड बॉडी मिलती है। नेक्स्ट डे हायुन जी अपने थेरेपी के लिए फिर से प्रोफेसर से मिलती है, जहां वो उसे अपनी एंजाइटी कम करने के लिए पपी के साथ वॉक पर जाने के लिए कहते हैं। तभी ह्यून जी को एक विजन आता है, जहां एक आदमी उससे पूछ रहा था कि वो चीज कहाँ है जो तुम देने के लिए आई थी। प्रोफेसर पूछते हैं कि क्या हुआ तो वो कहती है कुछ नहीं। फिर जब वो उसे कॉलेज ड्रॉप करने के लिए जा रहा था तो वो उससे पूछता है कि तुम बोंग से कैसे मिली थी। वो कहती है कि पता नहीं। कॉलेज में बोंग ह्यून जी को भूतों से लड़ने की ट्रेनिंग दे रहा था। तभी वहाँ पर चोई और इनरैंग पहुँच जाते हैं। वो दोनों उससे खुद को इंट्रोड्यूस करवाते हैं। चोई ह्यून जी को सेल्फ डिफेंस सिखाने लगता है, लेकिन वो टेकवोंडो में ब्लैक बेल्ट थी। वो चोई को मार कर उसके अखरोट फोड़ देती है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मॉन्क म्यूंग को कॉल आता है कि हमें आपके भाई मिस्टर पार्क की डेड बॉडी मिली है। मॉन्क उसे देखने के लिए मॉर्ग में जाते हैं, जहां उससे पता चलता है कि उनके भाई का मर्डर हुआ है। उनका मर्डर भी वैसे ही हुआ था जैसे जू का हुआ था। इसके बाद मॉन्क बोंग को भी बुला लेते हैं। बोंग अपने पिता के बॉडी को देखकर बहुत रोता है। ह्यून जी बोंग को मैसेज कर रही थी, लेकिन वो अपने डैड के फ्यूनरल में बिजी होने के कारण उसके मैसेज का कोई भी रिप्लाई नहीं देता। फिर जब उसे पता चलता है तो वो फ्यूनरल होम पहुंच जाती है। बोंग को तो पुलिस वाले इंट्रोगेशन के लिए लेकर चले जाते हैं, लेकिन ह्यून जी जब बोंग के डैड के फोटो को देखती है तो उसे एक विजन आता है। जब वो टेम्पल से आ रही थी तो वो उससे मिले थे।
और उन्होंने उसके हाथों में कुछ देते हुए कहा था कि वो उसे उसके बेटे को दे दे। हायुन जी जब उस चीज को खोलकर देखती है तो उसमें एक पेपर था जिस पर पार्क बोंगपाल का नाम लिखा था। ये सब याद आने के बाद हियुन जी के सर में दर्द होने लगता है। वो इसके बारे में मोंग को भी बताती है। मोंग पूछते हैं कि क्या तुम्हें याद है वो चीज कहाँ है? वो कहती है नहीं। मोंग कहता है कि अगर तुम्हें कुछ याद आए तो मुझे जरूर बताना। जो चीज तुम्हारे पास है वो बोंग के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है और इसके बारे में तुम बोंग या फिर किसी से कुछ मत कहना। लेकिन प्रोफेसर भी वहीं खड़े थे जो उनकी बातों को सुन लेते हैं। वहीं फॉरेंसिक रिपोर्ट में बोंग के पिता के ऊपर प्रोफेसर के डीएनए मिले थे। बोंग अपने डैड के खत को पढ़कर बहुत रोता है। तभी ह्यून जी उसके घर आती है और दरवाजा खोलने के लिए कहती है, लेकिन वो दरवाजा नहीं खोलता। जिसके बाद ह्यून जी वहाँ से अपने घर जाने लगती है। तभी प्रोफेसर उससे मिल जाते हैं और उसे अपने क्लिनिक ले जाते हैं। इधर डिटेक्टिव योंग बोंग के घर पहुंचकर उसे बताते हैं कि हमें फॉरेंसिक रिपोर्ट में उनके ऊपर प्रोफेसर की उंगलियों के निशान मिले हैं। वो पूछते हैं कि तुम्हारे पिता प्रोफेसर हायसोंग को कैसे जानते थे? बोंग कहता है कि मुझे तो इसके बारे में कुछ नहीं पता। जिसके बाद बोंग अपने अंकल से मिलने के लिए जाता है और उनसे इसके बारे में पूछता है। मोंग बता देते हैं कि प्रोफेसर हायसुंग के अंदर वही बुरी आत्मा का वास है जो सालों पहले तुम्हारे अंदर से निकली थी। वो आत्मा तुम्हारे पिताजी के पीछे थी, उसे तुम्हारे पिताजी से कुछ चाहिए था, इसीलिए तुम्हारे पिताजी ने उस चीज को उससे बचाने के लिए हायुन जी को दे दिया। जिसके बाद वो उसके पीछे पड़ गया, लेकिन एक्सीडेंट के बाद वो चीज कहीं गायब हो गई। जिसके बाद बोंग ह्यून जी के घर जाने के लिए निकल जाता है और कंटिन्यू उसे कॉल भी करता है, लेकिन ह्यून जी को प्रोफेसर ने चाय में कुछ मिलाकर पिला दिया था क्योंकि उसने मॉर्ग में उससे मॉन्क से बात करते हुए सुन लिया था। तभी हायुन जी को सारी बात याद आ जाती है कि उस दिन उसका एक्सीडेंट प्रोफेसर हायसुंग ने ही किया था, क्योंकि वो उससे वो चीज चाहते थे जो बोंग के डैड ने उसे बोंग को देने के लिए कहा था। लेकिन तभी वो बेहोश हो जाती है। बोंग जब हायुन जी के घर जाता है तो वो अपने घर पर नहीं थी। अब हम देखते हैं कि प्रोफेसर हायुन जी को वहाँ से लेकर जा रहा है क्योंकि पुलिस उसे पकड़ने के लिए आ रही थी, मगर चोई और इन रैंक प्रोफेसर को हायुन जी को बेहोश करके ले जाते हुए देख लेते हैं, इसीलिए वो उसका पीछा करने लगते हैं। बोंग प्रोफेसर के क्लिनिक पर जाता है जहां उसे हायुन जी का नेकलेस मिल जाता है। तभी पुलिस भी वहां पहुंच जाती है। इधर चोई की कार प्रोफेसर का पीछा करते हुए रास्ते में ही खराब हो जाती है। मोंक बोंग को बताता है कि जब तक वो चीज उसे मिल नहीं जाती वो हायुन जी को कुछ नहीं कर सकता। बोंग पूछता है कि आखिर उसमें ऐसा क्या खास है जिस पर वो बताते हैं कि तुम्हारे अंदर तुम्हारी माँ की एनर्जी है, जिससे तुम भूतों को देख सकते हो, इसीलिए वो उस चीज के जरिए तुम्हें अपने वश में करना चाहता है। तभी उसे चोई का कॉल आता है, वो उसे सारी बात बता देता है, जिसके बाद वो वहाँ से चोई के पास पहुँच जाता है। लेकिन प्रोफेसर हायुन जी को कहाँ ले गए थे वो किसी को पता नहीं था। वहीं पुलिस स्टेशन में प्रोफेसर की वजह से उसकी माँ को इंट्रोगेशन के लिए बुलाया गया था। बोंग सोचता है कि उसे वहाँ जाना चाहिए जहाँ ह्यून जी का एक्सीडेंट हुआ था, क्योंकि प्रोफेसर को जिस चीज की तलाश थी वो वहीं होगी। इसी बीच बोंग अपनी कार को भी ठीक कर लेता है। तभी इन रैंक प्रोफेसर का फोन को ट्रेस करके ये पता लगाता है कि प्रोफेसर कौन से जगह पर सबसे ज्यादा बार गए हैं। इसके बाद वो लोग लोकेशन को ट्रैक करते हुए उस जगह के लिए निकल जाते हैं। इधर मॉन्क प्रोफेसर की माँ से अकेले में मिलते हैं और उनसे कहते हैं कि मुझे पता है आपके बेटे के अंदर बुरा साया है, लेकिन ये सब कब शुरू हुआ? जिस पर वो बताते हैं कि एक दिन जब मेरे पति मुझे मार रहे थे तो एकदम से उसने उसे उठाकर बाहर फेंक दिया और तब मैंने पहली बार उसे इस हाल में देखा। उसके बाद वो पूरी तरह से बदल गया। प्रोफेसर हायुन जी को एक सबवे के पास लेकर जाता है और कहता है कि मुझे पता है तुम्हारी याददाश्त वापस आ गई है, अब तुम मुझे उस चीज के पास ले चलो, नहीं तो मैं तुम्हारी माँ और बोंग को मार दूंगा। जिसके बाद वो उसे उस जगह के लिए लेकर निकल जाती है। मोंक भी वहाँ बोंग के पास पहुँच गए थे और वो भी उन लोगों के साथ मिलकर ह्यून जी को ढूंढ रहे थे। ह्यून जी प्रोफेसर को लेकर उस जगह पर जाती है जहाँ उसने उस चीज को रखा था। वो जगह एक सबवे के अंदर था, मगर प्रोफेसर जैसे उस चीज को लेते हैं, ह्यून जी प्रोफेसर को धक्का देकर उससे वो चीज छीनकर वहाँ से भागने लगती है। लेकिन प्रोफेसर उसे अपने बुरी शक्तियों से मारकर गिरा देते हैं और उससे वो चीज छीन लेते हैं। वो चीज एक जादुई ब्रेसलेट थी जिसके जरिए प्रोफेसर को मारा जा सकता था और उसे ताकतवर भी बनाया जा सकता था। प्रोफेसर ब्रेसलेट लेने के बाद ह्यून जी को मारने लगता है, लेकिन उसके बैड एनर्जी को फील करते हुए बोंग वहां आ जाता है और प्रोफेसर से लड़ने लगता है। लेकिन प्रोफेसर के अंदर एक दानव की आत्मा थी, इसीलिए बोंग उसे आसानी से नहीं हरा सकता था। प्रोफेसर कहता है कि बस कुछ देर और फिर हम दोनों हमेशा हमेशा के लिए एक हो जाएंगे। प्रोफेसर बोंग के शरीर को इसलिए चाहता था क्योंकि उसे उसकी माँ की शक्तियाँ वरदान में मिली थी, जिससे वो भूतों से लड़ सकता था। इसीलिए प्रोफेसर उसके शक्तियों से खुद को प्रोटेक्ट करना और ताकतवर बनाना चाहता था। तभी मॉन्क अपनी तलवार लेकर आते हैं और उससे प्रोफेसर पर हमला कर देते हैं। ये एक पवित्र तलवार थी, इसीलिए इसके मार से प्रोफेसर बुरी तरह घायल हो जाता है, लेकिन उसे हराना इतना भी आसान नहीं था।
वो मोंग को उठाकर फेंक देता है। तभी बोंग उठकर उससे दोबारा लड़ने लगता है, मगर प्रोफेसर उसे पकड़कर उसके अंदर समाने लगता है। तभी मोंग अपनी तलवार से अपना हाथ काटकर उस पर अपना खून चढ़ाता है और फिर उस तलवार के शक्ति से प्रोफेसर पर हमला करता है तो वो दूर जाकर बेहोश हो जाता है, मगर वो दानव प्रोफेसर से निकलकर मोंक में घुस जाती है और उसे मार देती है। तभी ह्योनजी उस ब्रेसलेट को बोंग की तरफ फेंकती है। बोंग उस ब्रेसलेट को पहन लेता है। वो बुरी शक्तियां मोंक से निकलकर बोंग की तरफ बढ़ रही थी, लेकिन बोंग उस बुरी आत्मा को मार देता है और वो नष्ट हो जाती है। बोंग अपने अंकल के मरने की वजह से रो रहा था, लेकिन तभी वो उठ जाते हैं क्योंकि वो जिंदा थे। साथ ही प्रोफेसर भी जिंदा बच गए थे, जो कई सालों के बाद उस बुरी शक्ति से आजाद हुए थे। पुलिस प्रोफेसर को पकड़ ले जाती है क्योंकि उनकी नजरों में सभी चीजों का जिम्मेदार तो वही था। फिर जब बोंग ह्योनजी को छोड़ने के लिए उसके घर जाता है तो उसकी माँ कहती है कि तुम्हारी वजह से पहले ही मेरी बेटी को पहले ही बहुत ही मुसीबतों का सामना करना पड़ा है, इसीलिए कल हम सियोल छोड़कर जा रहे हैं, तुम उससे भूल जाओ, इसी में तुम दोनों की भलाई है। पुलिस इंट्रोगेशन के दौरान प्रोफेसर सभी जुल्म कबूल कर लेता है। उसकी माँ जब उससे मिलने के लिए आती है तो वो कहता है कि मैं एक गैंगस्टर हूँ, अब आप मुझसे मिलने मत आना। ह्योनजी जाने से पहले बोंग से मिलना चाहती थी, वो उसे कॉल करके बुलाती है, लेकिन बोंग कहता है कि अगर मैं तुमसे मिला तो मैं अपने जज्बातों पर काबू नहीं कर पाऊंगा, इसीलिए तुम चली जाओ, हम फिर मिलेंगे। अगली सुबह वो बोंग के आने का वेट करती है, लेकिन वो नहीं आता, जिसके बाद वो अपने मॉम डैड के साथ वहां से चली जाती है। अब हमें थोड़े दिनों के बाद का सीन दिखाया जाता है जहां ह्योनजी सियोल वापस आ गई थी और उसने सियोल के कॉलेज में एडमिशन ले लिया था, लेकिन वो अभी भी भूतों को देख सकती थी। कुछ भूत उसे परेशान करते हैं तो वो उन्हें अच्छे से कूटती है। वहीं इनरैंग और चोई ने मिलकर एक बहुत बड़े एग्जॉर्सिज्म कंपनी ओपन कर लिया था। मोंग की करस समन उसकी कॉम्पिटिटर बन गई थी, इसलिए उन दोनों की लड़ाई पुलिस स्टेशन तक पहुंचने लगी थी। अब हम हायुन जी को अपने कॉलेज के कुछ फ्रेंड के साथ ब्लाइंड डेट पर जाते हुए देखते हैं। वो उनके साथ फ्लर्ट कर रही थी, लेकिन तभी बोंग वहां आ जाता है और उसे वहां से लेकर चला जाता है। वो उसे खूब डांटता है। तभी ह्योनजी का मॉम का मैसेज आता है कि वो उसके घर सियोल आई है। ह्योनजी बोंग से कहती है कि मॉम आई है, इसीलिए तुम यहाँ से चले जाओ, अगर उन्होंने तुम्हें देख लिया तो ठीक नहीं होगा। लेकिन वो खुद उसे उसकी मॉम के पास लेकर चला जाता है और उनसे मिलने के बाद उनसे एक परमिशन मांगता है कि क्या हम दोनों एक दूसरे को डेट कर सकते हैं। उसकी माँ परमिशन दे देती है, जिसके बाद वो दोनों बहुत खुश होते हैं। वहीं इंड में हम देखते हैं कि प्रोफेसर की माँ अभी भी उससे मिलने के लिए आती है और उसके लिए बिरयानी लाती है।
प्रोफेसर ने भी अपने माँ के लिए कुछ बनाया था। तो दोस्तों ये स्टोरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बता देना। वैसे दोस्तों अगर आप अपनी सच्ची भूतिया कहानी को मेरे साथ शेयर करना चाहते हो तो मुझे मेल कर देना ताकि मैं उस कहानी को अपने दूसरे चैनल पर सुना सकूं। सो वेल गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.